बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा जी, पिछली दफ़ा हम बात कर रहे थे कि किस तरह दो नंबर्स को हम ऐड करेंगे। सो सिंपल एक एग्जांपल है जो कि डेसिमल में अगर आप ऐड करते हो तो आप देख रहे हो कि सिंपल हम फाइव को वन के साथ ऐड करके, let me have some marker so कि नज़र आ सके आपको। तो इसी तरह ये जी सिंपल अगर आप डेसिमल में ऐड करते हो तो आप देखते हो डिजिट वाइज हम ऐड करते हैं और डिजिट वाइज ऐड करने के बाद हमारे पास रिजल्ट को हम नीचे लिख देते हैं। जबकि बाइनरी में थोड़ा सा मुख्तलिफ है, बाइनरी के रिजल्ट को भी हम बाइनरी में लिखते हैं। फॉर एग्जांपल जिस तरह वन प्लस वन is to, तो one plus one is two, two की बाइनरी होती है वन ज़ीरो, सो ज़ीरो हमारे पास रह जाएगा और वन को हम कैरी ले लेंगे। इसके बाद वन बिल्कुल नीचे आ जाएगा और इसी तरीके से बाकी डिजिट वाइज हम सबको जमा कर देंगे। आखिरी भी one plus one zero one आ जाएगा। So this is very simple binary addition. अब इसी तरीके से अगर तीन नंबर्स को करना है तो पहले दो को कर लें, फिर तीसरे को उसमें ऐड कर लें। तो इस तरीके से हम एडिशन को कर सकते हैं। ये बिल्कुल सिंपल सा ऑपरेशन है। अच्छा, अब अगर दो नंबर को मल्टीप्लाई करना है तो वो भी बहुत आसान है कि आपको पता है कि anything multiply by zero is zero except one is multiply by one. So इस रूल को रखते हुए हम सिंपल मल्टीप्लिकेशन करेंगे जिस तरह हम डेसिमल में करते हैं, और उसको उसी तरीके से डिजिट वाइज एक डिजिट को लेके सबके साथ, दूसरे को लेके सबके साथ, तीसरे को लेके सबके साथ, चौथे को लेके सबके साथ, और फिर सबको सम करके उसका आंसर हम निकाल लेंगे। So this is simple multiplication and simple addition. Okay, so this is what we have, जो कि हमने लास्ट टाइम छोड़ दिया था। अब हम इसको इस तरीके से करेंगे। सो, आज का जो टॉपिक है वो ये है कि भाई हम कैसे जो है आ, अपने नंबर्स को कोडेड फॉर्म में जो है वो रिप्रेजेंट करते हैं। कोडेड फॉर्म में रिप्रेजेंट करने का ये मकसद होता है कि बहुत आसानी से हमारे ये जो कोड्स हैं हमारे डेसिमल को बाइनरी और बाइनरी को डेसिमल में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो इसमें सबसे पहली जो चीज़ है that is binary coded decimal. Binary coded decimal क्या होता है? जैसा कि इसके नाम से जाहिर है कि बाइनरी के साथ हम डेसिमल को इनकोड करते हैं। अच्छा, इसको इनकोड करने का फ़ायदा क्या है? इनकोड करने का फ़ायदा आगे हम देखेंगे कि बड़ी आसानी से हम डेसिमल से बाइनरी और बाइनरी से डेसिमल में हम कन्वर्ट कर सकते हैं।
अच्छा जी, सो सो बाइनरी कोडेड डेसिमल जो है वो एक तरीका है कि हम डेसिमल डिजिट्स को बाइनरी कोड के साथ रिप्रेजेंट कर सकें। टेन ग्रुप्स हैं इसके बीसीडी नंबर में और चार बिट की रिप्रेजेंटेशन से हम किसी भी नंबर को जो है वो बीसीडी के साथ हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं। और इसका जो कोड है that is eight four two one. Eight four two one के साथ हम सारे नंबर्स को जो है वो रिप्रेजेंट करते हैं। सारे नंबर्स के मुराद मेरी ये है कि हम 8421 के साथ ज़ीरो से नाइन तक को रिप्रेजेंट कर देते हैं, जो कि नॉर्मल आपकी बाइनरी है। और उसके बाद हम क्या करते हैं, उसके बाद हम इसको आ, हर डिजिट को अलहदा अलहदा रिप्रेजेंट करके आपस में मिला देंगे। जो इसकी जो <clears throat> डेस्टिनेशन ये है कि 8421 को हम उसके रेज टू पावर के साथ हम डिनोट करते हैं। फॉर एग्जांपल वन हमारे पास टू रेज टू पावर ज़ीरो के साथ आया, फिर two raise to power one है, फिर two raise to power two है और फिर two raise to power three है। तो इस तरीके से हम इनको कोड करते हैं और अपने नंबर्स को लिखते हैं। अब हम देख लेते हैं कि किस तरीके से हम इनको इनको करेंगे। अच्छा, अब ये मेरे पास आप देख सकते हैं कि ज़ीरो से लेकर नाइन तक, ज़ीरो से लेकर नाइन तक जो नंबर्स हैं वो नॉर्मल आपके पास जो बाइनरी की रिप्रेजेंटेशन है वो है। अगर हम इसको गौर से देखें, अगर गौर से देखा जाए तो अगर one two eight four two one का कोड इधर अगर मैं लगाऊं, eight four eight four two one का अगर कोड मैं लगाऊं, I can write, पता नहीं मैं लिख सकता हूं, बहरहाल इसको नहीं लिखा जा सकता यहाँ पे। सो, अगर मैं 8421 का कोड लगाऊं तो मेरे पास यही नंबर्स बनते हैं। अच्छा, डेसिमल के साथ हम कन्वर्जन कैसे करेंगे? डेसिमल के साथ जो कन्वर्जन होती है 16 नंबर्स की, सो, हमारे पास हम बीसीडी में जो जो 10 ये 10 डिजिट्स हैं इनको एज it is use करते हैं। अच्छा, अब अगर इसके बाद 11, 12, 13, 14, सॉरी टेन तक तो हम 10, 11, 12, 13, 14, 15 ये इनवैलिड होते हैं इसमें, मतलब 9 तक हम डायरेक्ट रिप्रेजेंट करेंगे और 10, 11 से 15 तक हमारे पास ये कोड में इनवैलिड आएंगे। अच्छा, सो इन इनवैलिड्स को हम किस तरीके से वैलिड बनाते हैं, किस तरीके से इसको वैलिड बनाते हैं। सो इसमें आप ये करते हैं फॉर एग्जांपल कोई नंबर है, उसको अलहदा अलहदा रिप्रेजेंट करेंगे। जैसा ये एक नंबर है 35, सो इसको चार चार में फाइव को इसके चार के कोड के साथ और थ्री को इसके चार के कोड के साथ हम रिप्रेजेंट कर लेते हैं। सो, इसी तरह से 98 में भी हम फोर फोर के दो ग्रुप्स बना देते हैं। फॉर एग्जांपल मतलब अब ये जो हमारे पास 35 है तो 5 को 0 1 0 1 जो कि 5 की बाइनरी रिप्रेजेंटेशन है वो लिखेंगे और 3 को 0 0 1 1 लिखेंगे। इसी तरह से 8 की बाइनरी रिप्रेजेंटेशन को अलादा, 9 की बाइनरी रिप्रेजेंटेशन को अलादा। ये बिल्कुल उसी तरीके से है जिस तरह हमने ऑक्टल में किया था, हेक्साडेसिमल में किया था कि अलादा अलादा इनको। अब सिर्फ और सिर्फ ये करना है कि रिप्रेजेंटेशन बतानी है, इसकी रिप्रेजेंटेशन बतानी है। इस तरीके से बड़े नंबर, जितना भी बड़ा नंबर है, हर बड़े नंबर को हम डिजिट वाइज जो है चार चार की रिप्रेजेंटेशन करके हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं। सो, इस तरीके से चार चार की रिप्रेजेंटेशन करके हम इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं। So this is basically BCD. अच्छा, बीसीडी का फ़ायदा क्या है? ये ये कुछ और एग्जांपल्स हैं, आप देख सकते हो कि 86 को हम कैसे लिखेंगे, 315 को कैसे लिखेंगे। थ्री वन फाइव को फोर फोर में हमने कन्वर्ट किया हुआ है और इसी तरीके से नाइन फोर सेवन ज़ीरो को भी हम लिखेंगे। इसका फ़ायदा क्या है? इसका फ़ायदा ये है कि जैसे ही कंप्यूटर को आ, ये दो ये डिजिट्स इनपुट होते हैं तो कंप्यूटर को 86 को बाद डिवाइड करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। अब आप अगर 86 को बाइनरी के मेथड से अगर सॉल्व करें तो शायद ये जवाब ना आए। 351 को जो पीछे कन्वर्जन का हमारा डिवीजन वाला मेथड था, टू के साथ डिवाइड करके हम रिमाइंडर्स का ट्रैक लेते थे, तो शायद ये जवाब ना आए। इस तरीके से इसका भी ये जवाब ना आए। सो डिवीजन वाला मेथड काफ़ी ज़्यादा लंबा है और उसमें कैलकुलेशंस और काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है, लेकिन ये जो मेथड है बेसिकली ये बहुत आसान है उसके बनिस्बत। सिंपल क्या करते हैं, डिजिट्स को लेते हैं, उसकी बाइनरी हमारे पास पहले से पड़ी होती है, पहले डिजिट की बाइनरी उठाते हैं, दूसरे की उठाते हैं, दोनों को आपस में मिलाते हैं और हमारे पास एक कोड जनरेट हो जाता है। इसी तरीके से जितना भी बड़ा नंबर हो, चाहे इसके साथ जितने ज़्यादा डिजिट्स लगे हों इस तरफ या इस तरफ, हम सिंपल हर हर डिजिट का बाइनरी लेके चार चार बिट लेके एक एक निबल जिसको कहते हैं उसको लेके जोड़ देते हैं। सो, बहुत ही आसान है, लेकिन इसमें एक मसला आएगा।
मसला ये आएगा कि अब हमारे पास जो एडिशन है वो वो वाली एडिशन नहीं रहेगी जो सिंपल एडिशन होती है, जैसे वन प्लस वन ज़ीरो वन या तीनों वन आ जाएं तो थ्री हो जाता है, ये जो वन वन होता है, तो ये चीज़ अब हमारे पास नहीं आएगी। सो इसके जो बीसीडी के नंबर्स हैं इसके अपने बाइनरी एडिशन के कुछ रूल्स हैं। वो क्या हैं? वो ये हैं कि add two binary numbers using the rules of binary addition. अगर चार बिट का सम लेस देन नाइन हो तो उसको हम वैलिड बीसीडी नंबर कहते हैं। जाहिर है कि ज़ीरो से लेकर नाइन तक हम इसको वैसे भी वैलिड और वैसे भी नॉर्मल बीसीडी के साथ रिप्रेजेंट करते हैं। अगर किसी भी चार बिट का सम, चार बिट के दो नंबर्स का सम नाइन से ग्रेटर हो जाए, ठीक है, नाइन से ग्रेटर हो जाए तो हम ये करते हैं कि उसके साथ सिक्स को एडिशन ऐड करते हैं। नाइन से ग्रेटर हो जाए तो ये हमारे पास इनवैलिड रिजल्ट कहलाता है। अभी हम आगे एग्जांपल से देखेंगे कि ये क्यों इनवैलिड रिजल्ट कहलाता है। So this is invalid result. और फिर हम उसमें ये करते हैं कि उसमें सिक्स को ऐड करते हैं ताकि हमारे पास हम इनवैलिड स्टेट से दोबारा अपने eight two four eight four two one code पे आ जाएं। और अगर कोई सम आ, कोई कोई अगर फॉर एग्जांपल कोई ऐसा सम है जो कि कैरी जनरेट करता है तो उसमें भी हम सिक्स को ऐड करते हैं। और ये अभी हम आगे एग्जांपल्स देखेंगे कि इसमें हम कैसे इसको मैनिपुलेट करेंगे या कैसे हम इसकी बीसीडी की एडिशन करेंगे। अच्छा जी, ये कुछ एग्जांपल्स हैं। फॉर एग्जांपल सबसे पहले थ्री प्लस फोर है जो कि लेस देन नाइन है। सो इसको हम सिंपली क्या कर लेंगे कि सेवन के साथ या इसकी बाइनरी के साथ सिंपल जिस तरह एडिशन हम करते हैं उसको लिख लेंगे। अच्छा, अब इसमें जो फॉर एग्जांपल 86 प्लस 13 है तो सब सिक्स की भी बाइनरी ले ली, थ्री की भी बाइनरी ले ली, एट की भी ले ली, वन की भी ले ली, इनको सिंपल ऐड कर दिया। तो आप देख रहे हैं कि दोनों तरफ दोनों तरफ ये बेसिकली अगर हम इसको गौर से समझें तो ये भी नाइन आता है, ये भी नाइन आता है। तो रूल्स में ये था कि दो फोर बिट नंबर्स का सम अगर नाइन से लेस, नाइन या नाइन से लेस आए तो वो वैलिड है हमारे पास। टोटल तो ये 99 आया है, ठीक है, जो कि नाइन से बहुत बड़ा है, लेकिन जो चार बिट का सम है, जो चार बिट के दो नंबर्स हैं उसका जो सम है, मतलब ये दो इसमें बेसिकली हमने एडिशंस की हैं, दो एडिशंस की हैं इसमें, तो चार बिट, इस चार बिट का भी सम नाइन के इक्वल आया, इस चार बिट का भी सम नाइन के इक्वल आया, तो ये वैलिड बीसीडी है, ठीक है। इसी तरीके से 25 को अगर 15 के साथ हम ऐड करते हैं तो हम देख देख सकते हैं कि इन चार बिट्स का, इन दो चार बिट्स का सम वो नाइन से छोटा है, इन दो चार बिट्स का सम नाइन से छोटा है। सो ये हमारे पास वैलिड, ये जो है ना वैलिड हमारे पास रिजल्ट है। इस तरीके से कोई भी बड़ा नंबर हो, ये अब दो डिजिट्स के नंबर है, तीन डिजिट्स के नंबर हो, तो अगर हम देखें कि तीन डिजिट्स के नंबर में भी हर चार बिट का सम, हर दो नंबर के चार बिट का सम अगर नाइन या नाइन से छोटा आता है तो ये सारे हमारे पास वैलिड कहलाते हैं। इसमें एक बात का ये ध्यान रखना है कि ओवरऑल रिजल्ट को नहीं देखना, दो चार बिट के आ, क्या कहते हैं नंबर्स के सम को देखना है। जैसे इसमें था, जैसे इसमें था, और जितना बड़ा नंबर हो इसमें और जितना आप एडअप करना चाहें, इसमें और जितने आप नंबर लगाना चाहें आप लगा सकते हैं, इसमें और नंबर लगा सकते हैं। सो ये इसमें ये बात का ध्यान रखना है कि ओवरऑल नहीं देखना, चार बिट के सम के नंबर को देखना है। अब इनवैलिड किस केस में होगा हमारे पास। अब आप देखो सिंपली नाइन प्लस फोर को हमने किया है, नाइन प्लस फोर थर्टीन होता है, थर्टीन जो कि आपके पास इनवैलिड कहलाएगा, ठीक। अब देखें इसमें जो थर्टीन आ रहा है तो थर्टीन को अगर मैं चार चार में, वैसे तो चार इसके साथ चार जीरोज लगाने पड़ेंगे मुझे, तो ये कुछ थोड़ा सा डिफरेंट आ रहा है, ठीक है। इसको मैं रिप्रेजेंट नहीं कर सकता, इसको मैं रिप्रेजेंट नहीं कर सकता, ये थोड़ा सा डिफरेंट है। तो इसको दोबारा अपने कोड में ले जाने के लिए, 8421 कोड में ले जाने के लिए, क्योंकि 13 9 से बड़ा है, हम 6 को ऐड करेंगे। जैसे ही हम 6 को ऐड करेंगे तो इसका रिजल्ट कुछ इस तरीके से आएगा। अब इसकी रिप्रेजेंटेशन अलग-अलग हो सकती है। अब इसकी बीसीडी में, बीसीडी में चार चार की बिट्स जो निबल्स हैं उनको अलग-अलग रिप्रेजेंट किया जाता है। अब इसको जो अलग-अलग रिप्रेजेंट करना था वो हम नहीं कर सकते थे। अगर ये आप देखें तो ये कौन सा नंबर है, तो ये अगर आप देखें तो ये इसका जवाब ठीक नहीं आ रहा। तो इस जवाब को ठीक करने के लिए हमने सिक्स को ऐड कर दिया। तो बस सिंपल से सिंपल सा केस है कि जब भी आपका जब भी आपका दो फोर बिट का एडिशन नाइन से बढ़े तो उसमें सिक्स को आप ऐड कर दोगे, सिंपल जैसे हम एडिशन करते हैं।
इसमें अब दूसरा केस ये है कि अगर हमारे पास कैरी जनरेट हो, अब इसमें हमारे पास अगर हम देखें तो वन वन ज़ीरो वन हो जाएगा, यहाँ वन आ जाएगा, ठीक है। अब ये वन नीचे आएगा, ये ज़ीरो नीचे आ जाएगा। अब ये जो आखिरी है ये वन वन ज़ीरो और एक एक्स्ट्रा कैरी निकलेगा हमारे पास। ये मतलब अब इसका जो सम आ रहा है वो दो फोर बिट्स का सम जो है वो फाइव बिट्स आ रहा है। तो इसका ये मतलब है कि ये मेरे पास एक कैरी जनरेट हुआ है। अब ये फाइव की रिप्रेजेंटेशन को मैं जो है, जैसे ये कैरी जनरेट हुआ है तो इसको मैं प्लस सिक्स करूंगा। प्लस सिक्स का क्या फ़ायदा होगा? प्लस सिक्स का ये फ़ायदा होगा कि मेरे पास जो आंसर आएगा आंसर आएगा वो 18 को रिप्रेजेंट करेगा। मसला इधर ये है कि नीचे जो चीज़ आ रही है उसको इसके आंसर के साथ रिप्रेजेंट नहीं किया जा सकता। मतलब कि 8 की फोर बिट्स नहीं लिखी जा सकती और वन को फोर बिट्स के फोर बिट्स के साथ रिप्रेजेंट नहीं किया जा सकता। सो प्लस सिक्स को ऐड करने का मतलब यही है, पीछे भी यही था कि जो आंसर आ रहा था उस वो दो डिजिट्स में आ रहा था और दोनों को चार चार बिट्स में हम रिप्रेजेंट नहीं कर सकते थे, जो एक्चुअल आंसर है उसको नहीं कर सकते। सो, अब हम प्लस सिक्स को ऐड करके एक्चुअल आंसर हम इसमें आ, क्या कहते हैं कि एक्चुअल आंसर के साथ इसको हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अच्छा, अब इसी तरीके से हमारे पास 16 प्लस 15 है, ठीक है, तो right group is invalid greater than the left group. अच्छा, इसमें मेरे पास अब ये आखिर में, अब इसमें ये देखें कि इसके आखिर में राइट हैंड साइड वाला इनवैलिड है। वो कैसे कि सिक्स प्लस फाइव इलेवन, अब इलेवन नाइन से बड़ा है। अब यहाँ पर ये होगा कि ये एक कैरी यहाँ पे आता है, सिक्स प्लस फाइव इलेवन, एक कैरी आता है और वो कैरी इसमें ऐड हो जाता है बेसिकली। तो इसमें भी रूल यही है, इसमें रूल ये है कि क्योंकि ये इसका जवाब 11 आता है तो इसमें हम प्लस सिक्स करेंगे। तो प्लस सिक्स करके जो जवाब आएगा, जो अगला वाला है, जो अगली वाली है, उसमें हम प्लस कर देंगे वन को, उसमें हम वन को प्लस कर देंगे। सो, इसमें जब हम वन को प्लस करेंगे तो आप देख सकते हैं कि ये ज़ीरो और वन नीचे डायरेक्ट आपके पास, ये ज़ीरो में जब वन प्लस करेंगे तो ये डायरेक्ट आपके पास वन आ जाएगा।
बाकी आपके पास वैसे का वैसा ही है। सो, इसमें यह भी हो सकता है कि हमारे पास जो है वो राइट हैंड से कोई एक ग्रुप भी है वो नाइन से बड़ा हो सकता है, ठीक है। अब इसमें एक केस और देख लेते हैं। अच्छा, अब बस अब इसमें ये देखें कि सेवन प्लस थ्री is ten, ठीक है, और six plus seven plus five is twelve. तो दोनों तरफ हमारे पास, दोनों तरफ जो है, दोनों ग्रुप्स में अब हमारे पास क्या हुआ है, दोनों ग्रुप्स में अब हमारे पास नाइन से बड़ा आ रहा है, दोनों ग्रुप्स में हमारे पास नाइन से बड़ा आ रहा है। सो हम क्या करेंगे कि दोनों ग्रुप्स में हम इसको ऐड कर लेंगे, दोनों ग्रुप्स में हम इसको ऐड कर लेंगे, सिक्स को ऐड कर लेंगे और अपने जो, अपना जो जवाब है उसको वैलिड बीसीडी नंबर बना देंगे। इसमें और भी बहुत सारे बीसीडी के अलावा बहुत से और कोड्स हैं जो कि अल्फा न्यूमेरिकल कोड्स हैं, जो कि रिप्रेजेंट करते हैं आपके नंबर्स को, लेटर्स को, सिंबल्स को, इंस्ट्रक्शंस को। याद रहे कि जो बीसीडी है वो सिर्फ और सिर्फ नंबर्स को इनकोड करने के लिए, लेकिन क्योंकि कंप्यूटर में सिर्फ और सिर्फ नंबर्स नहीं इस्तेमाल होते, नंबर्स के अलावा लेटर्स इस्तेमाल होते हैं, सिंबल्स इस्तेमाल होते हैं, अल्फ़ा न्यूमेरिक सिंबल्स इस्तेमाल होते हैं और बहुत सारी चीज़ें आजकल मैथमेटिक्स से रिलेटेड चीज़ें हैं, आ, उनके सिंबल्स हैं, फिर इसके अलावा डिफरेंट लैंग्वेजेस के सिंबल्स हैं। गर्ज़ ये कि बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि हम अपनी कन्वेंशनल लाइफ में या डेली लाइफ में इस्तेमाल करते हैं, उनको रिप्रेजेंट करना है और उनको कंप्यूटर को समझाना है। सो उसके लिए ना सिर्फ क्या कहते हैं बीसीडी का कोड इस्तेमाल होता है, आप ग्रे कोड को इस्तेमाल कर सकते हो, आस्की कोड को इस्तेमाल कर सकते हो। इसके साथ आपकी एक रीडिंग असाइनमेंट ये है कि आप डिफरेंट जो हैं इन कोड्स को पढ़ें कि अल्फ़ा न्यूमेरिकल कोड्स क्या हैं, एरर डिटेक्शन और करेक्शन के कोड्स क्या हैं। सो ये नेट पर आपको बहुत इजीली अवेलेबल होंगे। ये जो नीचे हैं कुछ हम इधर डिस्कस कर लेते हैं और कुछ को फिर जो है वो फॉर your interest जो है अगर आप उसमें इंटरेस्टेड हो तो आप उसको पढ़ सकते हो, वो कोर्स का हिस्सा नहीं है। सो, इसमें सबसे पहली जो चीज़ है वो है जी ग्रे कोड। ग्रे कोड भी बेसिकली नंबर्स को ही रिप्रेजेंट करने का कोड है और ये वेटेड कोड और वेटेड कोड कहलाता है, ये अर्थमेटिक कोड नहीं है। इसका ये मतलब है अनवेटेड है सॉरी, और अर्थमेटिक not arithmetic नहीं, अर्थमेटिक नहीं है। इसका कोई ये मतलब जिस तरह बीसीडी में हमने वेट्स दिए थे वन टू फोर एट, ठीक है, और उसके साथ फिर हमने अर्थमेटिक भी की थी, उनकी एक एडिशन को बाकायदा सीखा था, तो इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। और फिर स्पेसिफिक वेट्स नहीं होते, असाइन नहीं होते पोजीशन के ऊपर। इंपॉर्टेंट फीचर ये है इसके कि सिर्फ एक सिंगल बिट के चेंज के साथ हम कोड को चेंज कर देते हैं। दूसरे उसमें ये था कि जैसे बीसीडी के कोड में आपने देखा होगा कि बार बार मुख्तलिफ बिट्स को चेंज करना पड़ता था या कभी कभी सारी बिट्स को भी चेंज करना पड़ता था। तो उसमें थोड़ी सी कम्प्लेक्सिटी और थोड़ा सा कंप्यूटेशन और थोड़ा सा जो है ना उसमें टाइम लगता था। जबकि आपके पास जो ग्रे कोड है इसमें सिंपल एक सिंगल बिट को आप चेंज करेंगे, पूरे का पूरा कोड चेंज हो जाएगा और नेक्स्ट जो नंबर है वो रिप्रेजेंट हो जाएगा। और दूसरे बाइनरी नंबर्स के साथ के की तरह हमारे पास ग्रे कोड के भी ग्रे कोड के भी बहुत सारे नंबर ऑफ बिट्स हो सकते हैं, जिस तरह के और बाइनरी नंबर्स की नंबर ऑफ बिट्स होती हैं हमारे पास। सो अब हम ग्रे कोड को ज़रा स्टडी कर लेते हैं। अच्छा जी, इसका जो इसका रूल क्या है? रूल ये है कि मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट से जो है हम वो जो कि लेस उसको सेम रखते हैं और बाकी जितनी भी हैं उनको हम ऐड करते जाते हैं। मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट को अगले के साथ ऐड करते हैं, उसको अगले के साथ ऐड करते हैं और जो जो जवाब आता है उसको लेते जाते हैं और कैरी को डिस्कार्ड करते हैं। फॉर एग्जांपल ये एक नंबर है, ये एक नंबर है one zero one one zero one one zero. तो हम ये करेंगे कि मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट को यहाँ पे रखेंगे, अब इसको ज़ीरो के साथ ऐड करेंगे जो इससे लीस्ट है, मोस्ट से जो थोड़ी सी लीस्ट है उसको ऐड करेंगे तो वन जवाब आएगा। इस ज़ीरो को इस वन के साथ ऐड करेंगे तो वन जवाब आएगा। अब इस वन को जब इस वन के साथ ऐड करेंगे तो वन ज़ीरो वन जवाब आएगा। तो ज़ीरो को हम रख लेंगे, वन को हम क्या करेंगे उसको डिस्कार्ड कर देंगे और इस वन को ज़ीरो को सब जब ऐड करेंगे तो वन जवाब आएगा। तो ये तरीका है हमारे पास। तो इसी तरीके से ये भी इसमें यही रूल लिखा गया है कि मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट को वैसे ही रखता है, बाकियों के साथ ऐड करते जाना है और जो आपके पास इस इस एडिशन के दरमियान जो कैरी जनरेट होता है उसको डिस्कार्ड कर देना है। अब हमारे पास, अब हम ग्रे कोड से बाइनरी की तरफ कैसे जाएंगे, तो वो भी बहुत सिंपल है। ये हमारे पास ग्रे कोड है, अब हम इसकी मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट को वैसे ही रखेंगे, ठीक है। अब इस मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट को अपनी अगली उसके साथ ऐड करेंगे और ज़ीरो वन जवाब आएगा। तो ज़ीरो को रख लेंगे, वन को डिस्कार्ड कर लेंगे। इस ज़ीरो को इस ज़ीरो के साथ प्लस करेंगे, अब इस ज़ीरो को इस वन के साथ प्लस करके जो हमारे पास जवाब आएगा वो वन आएगा और वन को वन के साथ जब हम प्लस करेंगे तो ज़ीरो वन आएगा। इसमें हम कैरी को डिस्कार्ड कर लेंगे।
अच्छा, अब ये दो और एग्जांपल्स हैं कि हमारे पास दो नंबर्स हैं। पहला नंबर हमारे पास one one triple zero one one zero है, ये इसको हमने ग्रे कोड में कन्वर्ट करना है। तो बहुत आसान है, इन सबको इस तरीके से लिख लिया जाए थोड़े फासले से। पहली मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट को उसी तरीके से लिख दिया जाए। अब इस मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट को हम अगली के साथ ऐड करेंगे जो कि वन वन ज़ीरो वन आता है। ज़ीरो वन को डिस्कार्ड कर देंगे, वो कैरी है, और ज़ीरो को रहने देंगे। अब इसी तरीके से हमारे पास ये जो वन है इसको ज़ीरो के साथ ऐड करेंगे तो वन जवाब आएगा, ज़ीरो को ज़ीरो के साथ ऐड करेंगे तो ज़ीरो जवाब आएगा, ज़ीरो को ज़ीरो के साथ ऐड करेंगे तो ज़ीरो ही जवाब आएगा, ज़ीरो को वन के साथ वन, वन वन के साथ हम जब ऐड करेंगे तो ज़ीरो वन आएगा, कैरी को हम डिस्कार्ड कर लेंगे और वन को ज़ीरो के साथ ऐड करेंगे तो वन जवाब आ जाएगा। तो this will be final gray code, या फाइनल हमारे पास इस नंबर का ग्रे कोड आ जाएगा। इसी तरीके से ग्रे कोड को अगर हम ये by the way this is one, these are all one, these are not I's, ये सारे वन हैं, तो इनको भी हम ग्रे कोड में हमने चेंज करना है। तो बहुत ही सिंपल है कि सबको इसी तरीके से लिख लिया जाए अलग अलग से। अब मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट को ले लिया जाए, ठीक है। अब इसको ऐड करना है अगले के साथ, फिर वन जवाब आएगा। इसको अगले के साथ ऐड करना है तो ये ज़ीरो वन जवाब आता है, वन को डिस्कार्ड कर लेना है, ज़ीरो को ज़ीरो के साथ ऐड किया, ज़ीरो को वन के साथ ऐड किया, वन को वन के साथ ज़ीरो वन जवाब आएगा, वन डिस्कार्ड कर लिया, ज़ीरो को वन के साथ ऐड किया वन आया, वन को वन के साथ ऐड किया तो ज़ीरो वन आया, वन को डिस्कार्ड कर लिया। तो मेरे पास फाइनली जो नंबर आएगा जो कि वो ये आएगा, फाइनल नंबर मेरे पास जो बाइनरी में आएगा वो कुछ इस तरीके से आएगा। सो this is, ये बहुत ही आसान सा तरीका है कि मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट को ऐसे ही रखना है और बाकियों को ऐड करते जाना है आपस में, और जो कैरी है उसको डिस्कार्ड करते जाना है। अब आगे क्योंकि ये जो बी सी डी कोड्स हैं और जो मेरे पास आ, हमारे पास जो बी सी डी कोड और इसके अलावा जो हमने दूसरा कोड पढ़ा उसमें ग्रे कोड, वो सिर्फ और सिर्फ नंबर्स को डील करता था। अब हमारे पास एक और कोड्स यूज़ होते हैं जो कि आम तौर पर हमारे जितने भी अल्फ़ा न्यूमेरिक हैं या न्यूमेरिक हैं या जितने भी हमारे पास चीज़ें हैं उसमें जो चीज़ इस्तेमाल होती है उसको हम कहते हैं American Standard Code for Information Interchange, ASCII इसका आ, का कहते हैं मुखफ़्फ़ है, इसकी एब्रीवेशन है। ये यूनिवर्सली एक्सेप्टेड कोड है और कंप्यूटर जो इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट्स में इसको इस्तेमाल किया जाता है। और जब आप एंटर करते हो कोई भी कमांड तो उसके अगेंस्ट या लेटर लेटर कमांड या सिंबल कमांड से ये मुराद है कोई लेटर नंबर अल्फ़ानुमेरिक करेक्टर आप जब करते हो तो उसके अगेंस्ट आस्की का एक टेबल बना होता है। आस्की का टेबल उधर से उसको उठाता है, उसको उसके बाइनरी में कन्वर्ट करता है और फिर उसको कंप्यूटर को जो है वो बताता है कि क्या चीज़ टाइप की गई है। बेसिकली ये कोड्स आसानी है हमारी interpretation between computer and humans. तो फिर आस्की का कोड उसमें उसमें से डायरेक्ट उठा के कंप्यूटर को बताता है कि भाई क्या चीज़ प्रेस की गई है, कंप्यूटर उसको इंटरप्रेट करता है और इसके अकॉर्डिंग हमें रिजल्ट्स देता है। 128 करेक्टर्स हैं और सिंबल्स, करेक्टर्स और सिंबल्स रिप्रेजेंट हैं। सेवन बिट का बाइनरी कोड है। आस्की को 8 बिट का कोड एक्चुअली आस्की को कंसिडर किया जाता है 8 बिट का code with the most significant bit as zero. सात बिट क्योंकि कंप्यूटर में uh, सात बिट की इस तरह वैल्यू नहीं होती, निबल चार बिट या चार के बाद आठ बिट या इसी तरीके से हमारे पास चलती है। तो सो सेवन बिट को के साथ एक इजाफी बिट ज़ीरो लगाकर इसको एट बिट का कोड बनाया जाता है। सेवन में ये रिप्रेजेंट होता है और एक इजाफी बिट ताकि दो निबल्स, निबल्स कहते हैं चार बिट्स को, चार बिट की बिट को निबल कहते हैं, तो दो निबल्स के साथ इसको ताकि रिप्रेजेंट किया जा सके, क्योंकि कंप्यूटर्स आमतौर पर निबल्स को समझते हैं, चार बिट्स, आठ बिट, इसी तरह सोलह, इस तरह से आगे चौंसठ और इस तरह से इस चीज़ों को समझते हैं। सो, जो फर्स्ट थर्टी आस्की करेक्टर हैं वो नॉन ग्राफिक कमांड्स हैं जो कि प्रिंट और display that are never printed और डिस्प्ले नहीं हो सकती। और फिर इसके बाद जो है आपके पास लाइन, जिसमें ये इस तरह ये इस तरह की कमांड्स हैं कि लाइन ऑफ फीड है, कोई नल है, स्टार्ट ऑफ द टेक्स्ट है, एस्केप वगैरह, ये इसके जो मतलब आपकी कीबोर्ड में वो चीज़ें जो कि डिस्प्ले नहीं होती। फॉर एग्जांपल जो दो क्या कहते हैं करेक्टर्स के दरमियान जो स्पेस है या जो स्टार्ट ऑफ द टेक्स्ट है, एस्केप जो आप करते हैं, तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो शुरू के आपके पास थर्टी उसमें आती हैं। फिर जो दूसरे हैं वो ग्राफिक हैं, वो रिप्रेजेंट होते हैं, उसमें अल्फ़ाबेट्स हैं, दस डिजिट डेसिमल डिजिट्स हैं, पंक्चुएशन सिंबल्स हैं आपके डिफरेंट, ठीक है, एक्सक्लेमेटरी मार्क है, डॉलर का साइन है, परसेंटेज का साइन है, पावर का साइन है, एट, स्टार, ये सारी चीज़ें आपके पास आती हैं और कॉमनली यूज सिंबल्स भी इसमें आ, इसी में शामिल हैं।
अब ये एक टोटल आपके पास एक आस्की का जो है वो टेबल बता दिया गया है कि आस्की के टेबल में हमारे पास अब इसकी कन्वर्जन जो है या इसको समझना यही है कि ये एज it is इसका एक टेबल पहले से कंप्यूटर में आ, क्या कहते हैं वो फीड कर दिया जाता है और फिर आ, उधर से ही कंप्यूटर इसको उठा लेता है। फॉर एग्जांपल ये देखें फर्स्ट थर्टी जो हमारे पास हैं फर्स्ट थर्टी सो फर्स्ट थर्टी में आप नल देख लें और इसके अलावा कुछ इसमें एक्नॉलेज के हैं आ, कुछ डिफरेंट है इसमें और ये ये इसमें नहीं है। आ, क्या कहते हैं कि ये आपके पास डिस्प्ले नहीं होते और फिर स्केप वगैरह और इस तरह की चीज़ें। फिर आ, अच्छा फिर इसके बाद एक्सक्लेमेटरी मार्क डॉलर का साइन एंड ब्रैकेट्स फिर अल्फा न्यूमेरिकल इन सबको आप ज़रा गौर से देखें सारों के आगे एक कोड बाइनरी कोड जनरेट करके दे दिया गया है। फिर सारे तकरीबन जो आपके पास अल्फ़ाबेट्स हैं और जो कॉमनली यूज जितने भी सिंबल्स हैं अच्छा छोटी एबीसी बड़ी एबीसी के लिए अलग अलग कोड्स हैं हमारे पास। और फिर इसकी हेक्सा डेसिमल में भी रिप्रेजेंटेशन कर दी गई है। गर्ज़ ये है कि कंप्यूटर को इस अमेरिकन स्टैंडर्ड के साथ जो है कंप्यूटर को समझाना है कि भाई इस वक्त यूज़र क्या चीज़ पुट करना चाह रहा है, यूज़र क्या करना चाह रहा है इस वक्त। तो ये हमारे पास डिफरेंट कोड्स हैं जिसमें अच्छा इसमें दो हैं, कंट्रोल है, ग्राफिक्स के हैं। बहरहाल ये एक बिल्कुल तफसील है, इसमें हम ज़रा हम इसको तो डायरेक्टली हम तो इसको कन्वर्ट नहीं कर सकते। ये एक स्टैंडर्ड बना दिया गया है कि जो सारी दुनिया में कीबोर्ड इस्तेमाल करते हैं और सारी दुनिया में कीबोर्ड इस्तेमाल, इसको स्टैंडर्ड बनाने का मतलब यही है कि हमारे पास ताकि दुनिया में जहाँ भी बैठकर कोई भी बंदा कीबोर्ड से कोई भी चीज़ एंटर करे तो कंप्यूटर उसको वही, उसका कोड वही जनरेट हो। मतलब पाकिस्तान में तो उसका कोड वही जनरेट हो, अमेरिका में और जिस जगह भी बैठा है उसका कोड वही जनरेट हो, ये डिफरेंट ना हो। तो एक स्टैंडर्डाइज करने के लिए इस कोड को रख दिया गया है। तो सो आज के लिए सिर्फ इतना ही, बाकी जो है आगे जो चीज़ें हैं चलिए आगे भी थोड़ा सा देख लेते हैं। आगे बिल्कुल आगे इसी की डेफिनेशन है कि फर्स्ट थर्टी जो है वो कंट्रोल हैं और इसके बाद एक्सटेंडेड हैं और 128 टोटल कैरेक्टर्स हैं और ये इसमें बाकी चीज़ें तकरीबन मैंने सारी आज के लिए बस सिर्फ इतना ही। फिर इंशाल्लाह जब अगली दफ़ा मिलेंगे तो इंशाल्लाह मज़ीद और चीज़ों को डिस्कस करेंगे। अल्लाह हाफिज़।